सोयाबीन में 4 नवंबर से तेजी आने की संभावना है। इसके पीछे कुछ कारण हो सकते हैं। आइए जानते हैं कि कितनी तेजी आएगी। लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें ताकि किसान भाई ज़्यादा से ज़्यादा अपनी Soyabean mandi में लेकर आएं। मौसमी प्रभाव। वर्ष के इस समय में सोयाबीन की कटाई का मौसम समाप्त हो जाता है, जिससे बाजार में उपलब्धता कम हो जाती है। इसका असर कीमतों पर पड़ता है और मांग बढ़ने के कारण तेजी आ सकती है। वैश्विक बाजार। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोयाबीन की कीमतों का उतार चढ़ाव भी भारत की कीमतों को प्रभावित करता है। अगर अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमतें बढ़ती हैं तो भारतीय बाजार में भी इसका असर देखा जा सकता है। मांग में वृद्धि। त्योहारों का सीजन होने से मांग में भी वृद्धि हो सकती है। इसके साथ ही खाद्य तेलों की बढ़ती मांग से भी सोयाबीन की कीमतें ऊपर जा सकती हैं। आयात और निर्यात। अगर सोयाबीन का आयात कम होता है या निर्यात में बढ़ोतरी होती है तो देश में आपूर्ति पर असर पड़ेगा, जिससे कीमतों में तेजी आ सकती है। हालांकि कीमतों में उतार चढ़ाव कई अन्य कारकों पर भी निर्भर करते हैं, जैसे कि सरकार की नीतियां, भंडारण की स्थिति और किसान संगठनों का रुझान।